असलाव अलेक्पुरेन मैं हूँ आजिप फत्री और आज मैं बना रहा हूँ चोकलेटी का जक्त जिया दोस्तों इसे बनाना बहुत आसान है और बहुत टेस्टी और बहुत स्वाजिस्ट बनेगी आप एक बार जरूर ट्राइ करके देखें देखें एक दम खसता और खाने म स्वाज्व लेंगे देखें हल्का सी सुवन आने लग जाए और अलक सा colour व्दल जाए जब तरह हमिए इसे रोश्ट्य कर लेना है इसे रोश्ट्व हो जाना के बास एक बड़े से परतन में हम तील को निकाल लेंगे और इसे हम निकाल कर अच्छे से फिखला लेंगे और अच्छे से हम ठंडा हो जाने, देखे मेरी तील ठंडी हो चुकी है, तब मैं इसी पाइंट पर इस मिक्सी की जार में इसे एट कर देता हूँ, एक मिक्सी का जार लिया है, उसमें हम सारी तील को डाल देंगे, और उसके बाद देखे मैंने कोको पाउडर लिया है, तीन चम् बस इसी पाइंट पर हमें करना है, तो अब हम साइड में रखते हैं ताकि जिसमें हम सेट करें है हमारी गजक, और बिलन पर भी जो मैंने एक बिलन लिया, इसमें भी गई लगा लिया, अब मैंने एक कडाई को घरम कर लिया, आदा चमच भी डाल कर और गुल डाल दिया और गुल को अच्छे से मिल्ट होने देगे हम देखे मेरा गुल मिल्ट हो गया तो इसी पाइंट पर मैं इसमें थोड़ी सी चीनी भी डाल देता हूँ चीनी और गूर दोनों को मिल्ट कर लेंगे और अगर जरुवत हो तो आगर इसमें एक या आधा चम्मच पानी डाल लेंगे देखिए मैं करीब एक चम्मच पानी डाल दाओ और अब अच्छे से इसे मिक्स कर लेता हूँ देखिए इस तरह से जब हमारी चासनी पूरी तरह से तयार हो जाए तो इसी पाइंट पर जो हमारी तील का जो पेश्टे वो डाल लेंगे सारा डाल कर अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद mix करतने के बाद गेस की फिले मां यही इसी point पर आप बन कर दे देखिए अच्छे से मैं mix कर लिया है यह हमारा बरतन छोड़ दिया हमारे इसने तो बस इसी point पर हम इसे निकाल लेंगे और इसका अब हम set कर लेंगे देखिए इस तरह से हम इसका shape देदेंगे जो shape आप देना चाहो अब यह balance ले रहा हूँ balance से अच्छे से हम bale कर और जैसे हमें पसाना उस shape में हम इसे bale लेंगे और उपर से मैं थोड़ी से तील लगा लेता हूँ इस तरह से थोड़ी से तील लगा के फिर उसे balance से अलका-अलका सा इसे प्रेस कर देंगे और जो shape हमें पसान हो जो size इसमें उस size में आप cut कर ले देखिए मैं medium size में काट रहा हूँ न ज्यादा बड़े और न ज्यादा छोटे रख रहा हूँ तो इसी तरह से आप भी इन्हें cut कर ले और दोस्तों आप जरूर ट्राइ करें और अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को like करें मेरे channel को subscribe करें करें आप लोस्तों आपको Midi खूर necessary रहा हूँ